अ, सर, अभी आपने अ, तस्वीर दिखाई केम्प्टी फॉल की और आपने बताया कि कल प्रधानमंत्री जी ने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने में क्या कहा है। सर, उत्तर प्रदेश सरकार ने 25 जुलाई से कांवड़ यात्रा अ, अ, बोला है कि वो सस्पेंड नहीं करेंगे, कांवड़ यात्रा इस बार उत्तर प्रदेश में निकाली जाएगी। और यूपी के मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री से भी बात की है इस विषय में और कहा है कि कोऑर्डिनेशन करके इस बार कांवड़ यात्रा जो कि पिछले साल सस्पेंड की गई थी इस बार निकाली जाएगी। तो क्या सर इसको लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी, क्योंकि कांवड़ यात्रा हमने देखा है किस तरीके से कुंभ में कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं हुआ।
सर, यहाँ ये ज़रूरी है कि हमने आपको इसी मंच से कई बार एक ही बात बताई है। एक पर्टिकुलर समय था जब देश में बहुत अधिक इन्फेक्शन का स्प्रेड नोट किया गया, तब आप देखेंगे कि हर स्टेट में रिक्वायर्ड एक्शन लिया गया in terms of management, including large scale restrictions are also put in place. बहुत रिस्ट्रिक्शंस भी लगाई गई। जैसे जैसे केसेस में कमी आई, तो जैसे कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस विषय में भी एक बार कहा था कि जान भी जहान भी, तो उन दोनों को बैलेंस करते हुए कैसे बढ़ना है, आप देख रहे हैं कि अब हर स्टेट पर हर लेवल पर रिस्ट्रिक्शन में थोड़ी ईजी किया जा रहा है। उस समय पर बहुत ज़रूरी है कि जब हम इस कंपोनेंट में बात कर रहे हैं कि एक तरफ इकॉनमी चले, एक तरफ हम अपनी रेगुलर लाइफ को सुचारू रूप से चलाएं और रिस्ट्रिक्शन से बचें, और रिस्ट्रिक्शन में जो रिलैक्सेशन आए तो जो भी कार्य किया जाए, फील्ड स्थाई पर जो भी कार्य किया जाए वह कार्य कोविड सेफ करके किया जाए, यह बहुत मुख्य हो जाता है। तो आप अगर एक पर्टिकुलर इवेंट के बारे में पूछेंगे, जैसे इससे पहले हमारे मित्र ने एक पर्टिकुलर वर्क के विषय में पूछा था, इस विषय में फिर हम आपसे कहना चाहेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से जो गाइडलाइन दी जाती हैं वह किसी विशेष वर्क के लिए ना होते हुए एक क्लैरिटी होती है कि किस प्रोसेस को फॉलो करके हमें रिलैक्सेशन दी जानी चाहिए, और वही हम स्टेट को अवगत कराते हैं। जरूरी यह है कि जब हम कोई भी कार्य करें, is it going to be done in a COVID safe manner is going to be the most important task.
50.